क्लास नाइन और टेन। हमारा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है पाठ्यक्रम। तो आज मैं आप लोगों को सीबीएसई की तरफ़ से जो Art integrated project दिया गया है, अर्थात कला एकीकृत परियोजना, इसके अंतर्गत यह हर स्कूल में दिया गया है और हर बच्चों को ये करना है। तो इसके अंतर्गत जो प्रोजेक्ट है, उसके माध्यम से हम जो चीज़ें, हम जो सीखते हैं, जो विषय के अंतर्गत जो सीखे हैं, उन सब सीखी हुई चीज़ों को हम किस तरह से प्रैक्टिकली हम दिखा सकते हैं या प्रैक्टिकली हम उसे कर सकते हैं। इसके, इसी उद्देश्य को लेकर Art integrated project दिया जा रहा है सभी विद्यार्थियों को। तो क्लास नाइन और टेन दोनों ही क्लास के जो छात्र हैं, स्टूडेंट हैं, उन सभी को हर विषय में ऐसे प्रोजेक्ट करने हैं। तो उसी तरह से हिंदी में भी प्रोजेक्ट है। हिंदी में मैंने कविताएँ दी है। तो ये कविताएँ मुख्यतः मैंने इसलिए दिया है क्योंकि हम बहुत सारी कविताएँ अपने पाठ्यक्रम में पढ़ते आ रहे हैं और हमने इस कक्षा में भी बहुत सारी कविताएँ पढ़ी हैं हमारे सिलेबस में, जो बहुत अच्छी अच्छी कविताएँ हैं और बहुत अच्छे अच्छे कवियों ने इसे लिखा है बहुत अच्छे उद्देश्य को लेकर। तो आप लोगों को आ, इन कविताओं को लेकर जो कविता आपको बहुत अच्छी लगी या कोई ऐसी कविता जो आप लोगों ने पिछले क्लास में पढ़ी थी जो आपको बहुत अच्छी लगी थी, उसका उद्देश्य बहुत अच्छा था और उस कवि के बारे में आप बहुत कुछ जानते हैं या फिर आ, वो कवि आपको बहुत अच्छा लगता है, तो उस आ, उस कवि के बारे में, उस कविता को आप लिख सकते हैं प्रोजेक्ट में। प्रोजेक्ट आपको एक स्टिक फाइल में बनानी है और स्टिक फाइल में क्योंकि ये कला एकीकृत परियोजना है तो इसमें आप अपनी कला को भी दिखा सकते हैं। जैसे कोई अगर पेंटिंग में अच्छा है, चित्र बना सकता है, तो अगर कविता गांव से जुड़ी हुई है, गांव के वातावरण को दिखा रही है, तो गांव से, गांव का जो वातावरण है वह कैसा होता है, हरे हरे पेड़ पौधे, उन सब का चित्र बना सकते हो आप लोग। तो इस तरह से आपको एक प्रोजेक्ट जो कि कविता के ऊपर होगा, कविता विषय पर होगा, उसे तैयार करना है। आप लोग अगर आ, अपनी खुद की कविता लिखना चाहते हैं या फिर अपनी खुद की कविता आपने कभी लिखी है तो उस उस कविता को भी आप अपनी प्रोजेक्ट के माध्यम से दिखा सकते हैं। उसमें आप अपनी कविता को लिख सकते हैं, कविता के माध्यम से आप क्या कहना चाहते हैं उसका एक उद्देश्य लिख सकते हैं और उस उस कविता से जुड़े हुए जो चित्र हो सकते हैं उन्हें खुद से बना सकते हैं या फिर अगर वह चित्र कहीं से लेकर उसमें, उस प्रोजेक्ट में आप लगा सकते हैं। वैसे ही जैसे मैंने कहा, कोई कवि आपको पसंद है तो उस कवि के बारे में, उस कवि का चित्र आप लगाकर उनके बारे में कवि परिचय दे सकते हैं और कविता लिखकर कविता से जुड़े हुए जो चित्र हैं उन्हें बना सकते हैं। और उसका उद्देश्य क्या है, उद्देश्य भी आपको लिखना है कि जो कविता लिखी गई है वह अपनी कविता हो या फिर कवि की कविता हो, तो उसके माध्यम से हमें क्या सीख मिल रही है, उस सीख को भी लिखना है। तो इस तरह से आपको एक हिंदी का प्रोजेक्ट तैयार करना है जो कि जो सीबीएसई की तरह से भेजा गया है, इसीलिए सभी छात्रों को ये करना है, सभी बच्चों को करना है। और इसका मैं एक डेट दूँगी जिस डेट पर आपको ये सबमिट करना है। तो आप लोगों का पाठ्यक्रम पूरा हो चुका है तो उसको रिवाइज़ करना है और जो समय है उस समय से आपको ये प्रोजेक्ट तैयार करना है। प्रोजेक्ट में सबसे पहले आप अपने बारे में बताएँ बताएँगे, नाम, रोल नंबर, स्कूल का नाम और इस तरह से जितनी डिटेल है वो आप लिखेंगे एक पेज में। उसके बाद आप आ, आपको कविता शुरू करनी है। तो कविता शुरू करने से पहले अगर आप खुद की कविता लिख रहे हैं तो खुद की कविता पंक्ति, जैसे पहले पेज में आपने चार पंक्तियाँ लिखी, चार पंक्तियों से जुड़े हुए कुछ चित्र बना दिए और उसके बाद दूसरे पेज में दूसरी पंक्तियाँ लिखी, इस तरह से आपने पूरी कविता पूर्ण की और उसके बाद कविता से क्या उद्देश्य है उस उद्देश्य को भी आपने लिखा। तो इस तरह से आपको एक स्टिक फाइल में इस तरह से कविता लिखनी है, अपनी कविता और कविता से जुड़े हुए उद्देश्य। अगर आप पहले से कोई लिखी हुई कविता जो कि किसी कवि की कविता है उनके उस पर प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं तो उस कवि के बारे में आपको जीवन परिचय लिखना है कि कवि के जीवन में क्या-क्या हुआ था, वो कैसे कवि, उन्होंने कार्यक्षेत्र, उनका कार्यक्षेत्र कैसा है, तो वो लिखते हुए उनको जीवन, उनका जीवन बताते हुए आपको उनकी एक कविता या फिर आपको एक से ज़्यादा कविता उनकी पसंद है तो वो एक से ज़्यादा कविता भी आप लिख सकते हैं, उनसे जुड़े हुए आपको चित्र बना, आप बना सकते हैं और उन दोनों कविता आपको क्यों पसंद है वो भी आप उसके बाद अंत में लिख सकते हैं कि कविता का उद्देश्य क्या है और क्यों आपको यह कविता पसंद है। तो इस तरह से स्टिक फाइल में आपको पेज के हिसाब से इस तरह से आपको कविता का प्रोजेक्ट जो है वो पूर्ण करना है। और कविता ऐसा नहीं है कि सिर्फ लिख देना है, बल्कि आपको अपनी कला को भी दिखाना है उसके माध्यम से। तो आप आपके अंदर जो कला है, जो हुनर है, उसको आप दिखा सकते हैं। अगर आप स्वयं कविता लिखना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आप कविता कवि की, किसी कवि की कविता लिख रहे हैं तो उसमें कुछ अपना आ, अपनी कला का प्रदर्शन करें और उसको अच्छे तरह से दिखाएं, उस प्रोजेक्ट को बेहतर बनाएं।